ओके बच्चों, now we are going to discuss the new topic that is electromagnets. So बेटा till now we have discuss some, uh, क्या देखे थे बेटा, magnetic effect of electric current को देखे थे। जब किसी भी वायर से, एक कंडक्टिंग वायर से बेटा जब करंट पास करती है तो उसका क्या इफेक्ट होता है इन टर्म्स ऑफ मैग्नेट, जो एक ऑर्स्टेड ने एक्सपेरिमेंट किया था बेटा, उसकी हम लोग डिटेल स्टडी कर चुके हैं। सो, उसी से रिलेटेड हम लोग एक नया टॉपिक है इलेक्ट्रोमैग्नेट्स। तो बेटा देखते हैं कि इसको हम कैसे डिफाइंड करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट को। सो, कुछ एक एक्टिविटी पहले कंसिडर करते हैं, उसके थ्रू हम लोग एक्सप्लेन करते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेट को। सो, बेटा यहाँ देखते हैं कि हम क्या किए हैं। You can see over here, ये क्लियरली ये जी I F clear है बेटा कि हमारे पास एक बैटरी है। अब देखो बेटा यहां पर एक जो ये आयरन नेल है, ये क्या है बेटा, iron nail, you can see iron nail. इस बेटा आयरन नेल में क्या कर रहे हैं, एक कोई कंडक्टिंग वायर जो है, राइट, इसको वुंड किए हुए हैं, राइट। अब इसके एक टर्मिनल देखो पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से कनेक्टेड है और एक टर्मिनल बेटा देखो यहां पर किससे, नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से कनेक्टेड है। अब हम क्या करते हैं बेटा, एक स्विच के थ्रू हम इसको ऑन करते हैं। जैसे ही ऑन होगा बेटा तो इससे क्या होगा, करंट पास करेगा पॉजिटिव टर्मिनल के थ्रू, और you can see over here this current is passing through this wire ना, that is wound here with this iron nail. So हम लोग ऑर्स्टेड के एक्सपेरिमेंट से भी जानते हैं और हम लोग मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट से भी बेटा स्टडी कर चुके हैं कि जब किसी भी वायर से, एक कंडक्टिंग वायर से बेटा करंट पास करता है तो वो क्या करता है, अपने आसपास बेटा क्या करता है, एक मैग्नेट, एक टेम्पररी मैग्नेट को, एक टेम्पररी मैग्नेटिक बिहेवियर क्या होता है वो डेवलप हो जाता है, राइट। सो क्या होगा बेटा, इसमें एक मैग्नेटिक बिहेवियर डेवलप हो जाएगा। जैसे ही मैग्नेटिक, एक टेम्पररी मैग्नेटिक बिहेवियर आएगा तो क्या होगा, जो यहां पर कुछ आयरन की पीसेस रखा हुआ है बेटा, that will attract towards this, because क्या होगा, you know ना कि मैग्नेट क्या करता है, किसी भी, अ, आयरन पीसेस को और अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेता है। क्लियर है बेटा? सो यहां से पता चल रहा है कि डेफिनेटली कुछ ना कुछ यहां पर करंट को पास करने से, यदि इसको कॉइल कहोगे बेटा, सो कॉइल में एक मैग्नेटिक नेचर आ गया है, राइट।
सो यहां से पता कर गया। सो बेटा it is a magnet, right, या एक मैग्नेट है made by using electric current, right. आप कैसे बनाए, ये कोई नेचुरल मैग्नेट नहीं था बेटा, राइट, हमने बनाए हैं कैसे, किसी भी वायर में हम करंट को पास किए तो इससे हमने एक मैग्नेट बनाए। क्यों मैग्नेट कहे, क्योंकि उसमें एक मैग्नेटिक बिहेवियर डेवलप हो गया था, right. So an electromagnet works on the magnetic effect of current, got it. जो बेटा हमने मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट को स्टडी किए थे, एक्चुअल में उसी का एक एप्लीकेशन है बेटा electromagnet, right. So we are talking about electromagnet, that means कि इसके पीछे जो मैकेनिज्म बेटा वही है कि हमको क्या करना पड़ेगा, एक वायर के थ्रू, एक कंडक्टिंग वायर के थ्रू हमें करंट पास करना पड़ेगा। You can see over here कि बेटा हमने क्या किया, एक कोई भी इंसुलेटर ले लिया यहां पर, इस इंसुलेटर पे एक वायर को हम वाउंड किए हुए हैं, राइट, देख रहे हो। तो you can say ये नंबर ऑफ टर्न्स देख रहे हो बेटा, ये नंबर ऑफ टर्न्स को यहां पर हमने बढ़ाए हैं। You know ना कि हमने एक डिस्कस किए थे मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट में क्या चीज, कि जो मैग्नेटिक इफेक्ट किसी कॉइल का होता है बेटा वो as compare to the magnetic effect of a straight wire क्या होता है बेटा, वो ज्यादा होती है ना, राइट, उसकी इफेक्ट ज्यादा होता है। हमने स्टडी में डिस्कस भी किए थे कि क्यों होता है। सो बेटा यहां पर देख रहे हो करंट जो पास होगा, यदि करंट बेटा इस एंड से जाएगा तो करंट की जो डायरेक्शन होगा लाइक this है, ऐसे फील कर रहे हो, ऐसे ऐसे करंट की डायरेक्शंस होगा। तो ये एक्चुअल में बेटा इस तरह की डायरेक्शन हम सब पे नहीं दे पा रहे हैं, आप फील कर पा रहे हो कि कुछ इस डायरेक्शन में करंट ऐसे ऐसे पास करता हुआ जाएगा बेटा। तो ये क्या होगा, यह एक मैग्नेट की तरह बिहेव करना स्टार्ट कर देगा। तो बेटा यदि मैग्नेट की तरह बिहेव करना स्टार्ट कर देगा तो you know कि इसमें मैग्नेट में दो पोल होता है बेटा, one of them is north pole and another is south pole. So इसको नॉर्थ पोल साउथ पोल कैसे डिफाइंड करते हैं बेटा, एक्चुअल में ये डायरेक्शंस ऑफ करंट पे डिपेंड करता है। आगे क्लास में अगर स्टडी करोगे तो बेटा क्या हुआ, ऐसे डायरेक्शन में जो करंट जा रहा था तो ये नॉर्थ पोल हुआ और यह साउथ पोल हुआ। क्लियर है? चलो तो हम लोग देखते हैं ये डायरेक्शन ऑफ वाइंडिंग पे डिपेंड करता है किस, किस डायरेक्शन में आप ये स्क्वायर को या नंबर ऑफ टर्न्स किस डायरेक्शन में करंट को पास कर रहे हो, उसके अकॉर्डिंग हम लोग डिसाइड करते हैं north pole south pole. But यदि नॉर्थ पोल साउथ पोल क्यों करते हैं इतना तो समझ गया ना, क्योंकि जब ये मैग्नेट की तरह बिहेवियर शो कर रहा है बेटा, that means definitely it has two poles, right. Like जैसे एक बार मैग्नेट की बात करें बेटा, जो अपने डेली लाइफ में आप देखते हो, वो बार मैग्नेट की बात करें तो उसके भी बेटा दो पोल होता है, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। क्लियर है, राइट। चलो बेटा हम लोग देखते हैं अब नेक्स्ट पॉइंट इससे रिलेटेड।
An electromagnet consist of a coil, definitely इसके पास क्या होगा बेटा, कॉइल होगा of insulated wire wrapped around a piece of iron, right, which is magnetized, which is magnetized by when an electric, when an electric current is passed through the coil. Clear है बेटा? जब हम किसी भी कॉइल से इलेक्ट्रिक करंट को पास करते हैं, राइट, तो इनसे क्या होता है, एक मैग्नेटिक बिहेवियर आ जाती है। चलो ये सब डिस्कस कर चुके हैं। Now there are two factors through which an electromagnet can be made strong. बेटा ये दो फैक्टर पे डिपेंडेंसी है। If you want to increase the effect of electromagnet, how you will increase? So बेटा हमने डिस्कस किए थे ना किसमें, मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट में। If you want to increase the effect, how you will increase बेटा? Instead of using straight wire you can use the coil. If you will use the coil, that means बेटा क्या होता है, हमने काफी डिटेल में डिस्कस किए थे कि जिस पॉइंट पर हम मैग्नेटिक इफेक्ट को ऑब्जर्व करते हैं किसी भी वायर से, लेट से बेटा कि यह एक मैग्नेटिक वायर था और यह एक पॉइंट पी था बेटा, और यहां से क्या था, डिस्टेंस are था ना, इसी में करंट I जा रहा था ना, राइट, और ये इसका लेंथ एल मान लिए थे। इसी वायर को यूज करके बेटा जब हमने कॉइल बनाए थे तो हमने क्या कहा था, if this is the point P, so ये बेटा यही लेंथ जो ये टू पाई आर है वही तो एल है बेटा। सो यहां पर if this is R dash, if this is R, so बेटा आर डैश की जो वैल्यू आया था that will be equal to L by two pi ना, एल बाय टू पाई। सो यहां पर जो है बेटा वो क्या होगा, इस डिस्टेंस से काफी ये आर के कंपेयर में ये, ये क्या होता है, काफी कम हो जाती है। इसीलिए बेटा क्या होता है, मैग्नेटिक इफेक्ट इंक्रीज होता है। और one more thing, if you want to increase magnetic effect you can do one more thing, क्या बेटा, you, you will increase the number of turns. ये तो सिंगल टर्न के कारण मैग्नेटिक इफेक्ट यदि लेट से यदि एम है बेटा, यदि एन टर्म होगा तो एन से मल्टीप्लाई हो जाएगा, सो मैग्नेटिक इफेक्ट इंक्रीज कर जाएगा। तो similarly if you want to increase electromagnet, यानी कि यहां पर भी तो आप अल्टीमेटली वही कर रहे हो बेटा कि इलेक्ट्रोमैग्नेट को यदि इंक्रीज करना चाहते हो इसके इफेक्ट को, तो दो फैक्टर पे डिपेंड करेगा। हम लोग देखते हैं कौन कौन से फैक्टर होगा बेटा। By increasing the amount of current used in the coil, obviously सी बात है कि जैसे जैसे आप यहां पर बेटा ये देख रहे हो, ये करंट आप इंक्रीज करोगे, जैसे जैसे अमाउंट ऑफ करंट इंक्रीज होगा तो इसके इफेक्ट क्या होगा, वो भी इंक्रीज होगा ना। So one of them is while you are increasing the amount of current that is passing through a coil or you can say a conducting wire, तो what will happen बेटा, इफेक्ट will increase. कौन सी इफेक्ट, मैग्नेटिक इफेक्ट।
क्लियर है? सो हम लोग आगे पॉइंट पर देखते हैं। वन मोर फैक्टर क्या है बेटा, by increasing the number of turns forming the coil. कैसे नंबर ऑफ टर्न्स को इंक्रीज करने से होता है? लेट से यदि एक, एक टर्न्स के कारण बेटा यदि मैग्नेटिक फील्ड एम था और you let से बी था, तो नंबर ऑफ टर्न्स यदि इंक्रीज कर दोगे, अब दो turn, three turn, four turn हो जाएगा बेटा, तो क्या हो जाएगा, वो एड ऑन हो जाएगा ना, उसके कारण तो मैग्नेटिक इफेक्ट क्या हो जाएगा, इंक्रीज कर जाएगा। क्लियर है? So now use of electromagnet, if you want to use, where you will use the electromagnet effects. चलो बेटा, सो हम लोग देखते हैं कि इसके यूज के बारे में स्टडी करते हैं। So these magnet are used in electric appliances. इसको हम कहाँ यूज करेंगे? कुछ इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज में ही ना, क्यों? क्योंकि यह बेस्ड ऑन करंट है, करंट पास करने से ये बेटा जनरेट होता है ना। Appliances such as an electric bell. Electric bell में क्या यूज किया जाता है बेटा? इलेक्ट्रोमैग्नेट की कंसेप्ट यूज होता है। इलेक्ट्रिक फैन, इलेक्ट्रिक मोटर, ये सब में हम लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट की कंसेप्ट को यूज करते हैं। क्लियर है? सो these magnet leave क्या, sorry, these magnet have their utilization in electric generators where the very strong magnetic field is required बेटा। इसको कहां पर हम लोग इलेक्ट्रिक जनरेटर में यूज करते हैं, वेयर we need to, कहां पर क्या होता है, स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक फील्ड। क्लियर है? चलो आगे देखते हैं। For deflection electron beam of the picture, किसका? Picture tube of TV electromagnet are use. समझ गए हो? जहां पर for a deflection of electron beam of picture tube, जो कि किसका बेटा, टीवी का, तो हम लोग क्या करते हैं वहां पर इलेक्ट्रोमैग्नेट का यूज किया जाता है। सो these are the बेटा some popular use of electromagnet ना। So for the magnetic separation of iron ores, जो आयरन ओर्स होता है ना बेटा, राइट, तो वहां पर भी इसी का मैग्नेटिक इफेक्ट का ही काम किया जाता है। जो केमिस्ट्री में आप मेटलर्जी एक होता है बेटा हायर क्लास में, जहां पर हम लोग क्या करते हैं, मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं, वो क्या होता है, बहुत सारे उसकी मेथड होते हैं, वहां पर एक मेथड ये भी मेथड होता है जहां से हम लोग क्या करते हैं बेटा, separation of iron ores from the earthly substances, like so electromagnet are used. इस ये आप अभी नहीं समझ पाओगे, ये आप आगे केमिस्ट्री में मेटलर्जी नाम का एक चैप्टर होता है बेटा, वहां पर हम लोग इसको स्टडी करते हैं। क्लियर है? एक्चुअल में ये मेटल के एक्सट्रैक्शन में इस मेथड का यूज किया जाता है। So for the preparing strong permanent magnet electromagnet are use. ठीक, यदि आप बेटा प्रिपेयरिंग कर रहे हो किसका, स्ट्रॉन्ग परमानेंट मैग्नेट का, तो you can take the help of electromagnet concept, right. So these are the some use बेटा। Now advantage of electromagnet over permanent magnet, because बेटा we have already permanent magnet ना, तो हम लोग क्यों इलेक्ट्रोमैग्नेट को यूज करते हैं? इसका मतलब है definitely it has some advantage over the permanent magnet. So हम लोग बेटा उसको स्टडी करते हैं कि क्या क्या एडवांटेज है। सो देखते हैं यहाँ पर an electromagnet is temporary from, uh, form of the magnet. Actual में जो इलेक्ट्रोमैग्नेट है वो it is not a permanent बेटा, it is a temporary magnet because its magnetism is only for the durations of current flowing in the coil. जिस ड्यूरेशन तक किसी भी आप कंडक्टिंग वायर से करंट पास कर रहे हो बेटा, उसी ड्यूरेशन पे आप क्या ऑब्जर्व कर सकते हो कि उसका एक मैग्नेटिक नेचर भी होता है और मैग्नेटिक बिहेवियर भी शो करता है उस कंडक्टिंग के आसपास, राइट? जैसे जिसी, जैसे जिस मोमेंट पे आप क्या करोगे बेटा, करंट उस वायर से पास करना छोड़ दो, मतलब that means switch को ऑफ पोजीशंस पे लेके चले जाओगे, तो ये क्या होगा, जस्ट फ्यू सेकंड के बाद ये मैग्नेटिक नेचर उससे खत्म हो जाएगा, लॉस्ट कर जाएगा। क्लियर है? सो इनसे क्या हुआ, इनका इसका बहुत बड़ा एडवांटेज इस फील्ड में हमको हो गया कि जब हम अपने अकॉर्डिंग देखेंगे कि हमें जब जरूरत है तो हम क्या कर सकते हैं, उसमें मैग्नेटिक नेचर डेवलप कर सकते हैं, और जब हमें रिक्वायरमेंट नहीं है बेटा तो हम क्या कर सकते हैं, जस्ट करंट को स्टॉप कर देंगे तो मैग्नेटिक नेचर को लॉस्ट कर देगा, राइट। तो ये बहुत ही बड़ी एडवांटेज हो गया हमें कि yes we can develop a magnet which will show a magnetic nature for a few, uh, minute, or you can say few minute or few hours, right? So ये तो एडवांटेज है ना अपने लिए। An electromagnet is better than a permanent magnet in many, uh, respect. Many respect में क्या होता है ये बेटा, इसका बहुत ही बड़ी एडवांटेज है। So some of the advantage of electromagnet over the permanent magnets. The first क्या होता है बेटा, the magnetism of an electromagnet can be switched on और switched off as desired. So according to our desire we can switch on of the circuit और स्विच ऑफ द सर्किट। जैसे ही स्विच ऑन करेंगे बेटा, करंट पास करना स्टार्ट हो जाएगा उस कॉइल से, तो उस कॉइल से हमें क्या मिल जाएगा, एक मैग्नेटिक नेचर का बिहेवियर मिल जाएगा, और, और हम क्या कर सकते हैं, अपने डिजायर के अकॉर्डिंग उसे ऑफ भी कर सकते हैं। So while it is not possible with the permanent magnet ना, परमानेंट मैग्नेट परमानेंट है, वो कभी भी अपने मैग्नेटिक नेचर को लॉस्ट कर ही नहीं सकता है, भले ही उसका कितना भी छोटे से छोटे स्मॉल से स्मॉल पीस कर दो बेटा मैग्नेट का, परमानेंट मैग्नेट का, राइट। चलो मूव करते हैं। By increasing the number of turns, by increasing the number of turns of a coil and by increasing the current passing through that coil ना बेटा, क्या कर सकते हैं, electromagnet can be made very strongly according to your requirement, according to your डिजायर आप चाहते हो, हमें मान के चलो कि एक हाई मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर की जरूरत है, सो इजिली क्या करो, नंबर ऑफ टर्न्स को बेटा इंक्रीज कर दो, और या क्या कर सकते हो, करंट को इंक्रीज कर दो, अमाउंट ऑफ करंट उससे पास करेगा तो मैग्नेटिक इफेक्ट क्या हो जाएगा, उतना स्ट्रांग हो जाएगा। सो अकॉर्डिंग टू रिक्वायरमेंट हम क्या कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग हम मैग्नेट को यहाँ क्या कर रहे हैं, डेवलप कर पा रहे हैं, right. So one on the other hand a permanent magnet can not be made so strong. Permanent magnet में जो बेटा उसमें मैग्नेटिज्म प्रॉपर्टी है उतना ही तो है, उसको आप डिक्रीज इंक्रीज नहीं कर सकते हो, राइट। क्लियर है? इतने ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं भी बना सकते हम उसे। सो बेटा हमारे पास एक इलेक्ट्रिक बेल है जो किस पे बेस्ड होता है, इसका जो वर्किंग प्रिंसिपल होता है बेटा वह इलेक्ट्रोमैग्नेटिक पे बेस्ड होता है। इसलिए हम लोग ये लास्ट टॉपिक पढ़ने वाले हैं, क्या चीज, इलेक्ट्रिक बेल। और इसमें जो वर्किंग प्रिंसिपल यूज करेंगे बेटा उस किसका यूज करेंगे, इलेक्ट्रोमैग्नेट का। So an electric bell work on the magnetic effect of current. Clear है? It has an electromagnet in it. So यदि इसके सर्किट को देखोगे बेटा इलेक्ट्रिक बेल का, तो उसमें कौन से किसको यूज किया जाता है, electromagnet. You can see over here, देख रहे हो ऐसे इलेक्ट्रिक बेल काम करता है ना, राइट। सो हम लोग देखते हैं बेटा इसका कुछ, देख रहे हो, these are the क्या है, इलेक्ट्रिक बेल है बेटा। तो हम इसके कंस्ट्रक्शन के बारे में स्टडी करते हैं कि इसमें क्या-क्या, अ, मतलब कि, अ, कंपोनेंट के यूज किया जाता है। So you can see over here the electric bell has U shaped electromagnet. तो फर्स्ट कंपोनेंट जो यूज करते हैं बेटा इलेक्ट्रोमैग्नेट, और वह किस टाइप का होता है, यू शेप्ड का होता है। क्लियर है? You can see over here कि एक्चुअल में क्या है बेटा, देखो यहां से ये पूरा कंस्ट्रक्शन हम इसको समझा रहे हैं। ये क्या है अपने पास इस दो आ, मतलब इस लेट से कि ये कोई एक इंसुलेटर कह दो या कुछ भी कह दो, जिसपे हमने क्या किया है, इस कंडक्टिंग वायर को वोंड किए हुए हैं। देख रहे हो यहां पर, ये देखो यहां से बेटा ये करंट जाएगी, यहां से करंट गया, तो इसमें क्या होगा, इसमें जो करंट जाएगी बेटा तो करंट की डायरेक्शन क्या होगा, लाइक this ना, ये करंट इसमें इस डायरेक्शन में करंट पास करते हुए बेटा ये इधर को जाएगी, फिर ये इधर को ऐसे पास करते हुए आपको नजर आएगा, और ये करंट यहां से आएगा। तो ये सर्किट को यदि कंप्लीट देखोगे तो एक्चुअल में क्या हो रहा है, ये पॉजिटिव टर्मिनल है बेटा और ये नेगेटिव टर्मिनल है। सो पॉजिटिव टर्मिनल से क्या होगा, करंट यहां से निकलेगी, सो करंट यहां से पास करते हुए ऐसे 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 करते हुए बेटा इस समय और यहां पे जाएगी। और यहां पर देखो तो एक स्प्रिंग की यूज किए हुए है, स्प्रिंग से यहाँ पर क्या होगा, करंट यहाँ से इस पाथ को चली जाएगी, तो सर्किट ऐसे कंप्लीट हो जाएगा। तो ये तो एक पार्ट था किसका, सर्किट का। Now apart from this बेटा you can see over here कि हम इस एक्सटेंडेड पार्ट में हमने क्या किया है, जो सॉफ्ट आयरन, अ, आर्मेचर इसको कहते हैं, सपोर्टिंग के लिए यूज किया जाता है, इससे हमने क्या यूज किया है बेटा, इसमें एक, अ, एट the end देखो हमने एक हैमर कनेक्ट कर दिया है, क्लियर है। अब इसको हैमर को कनेक्ट कर दिए तो एक्चुअल में क्या होगा, जब ये करंट पास करेगा, जब ये करंट पास करेगा बेटा, तो लेट से कि ये इसमें क्या होगा, जिस समय ये करंट पास कर रहा है तो मैग्नेट की तरह बिहेव शो करेगा, तो इसके दो पोल होंगे, नॉर्थ पोल और साउथ पोल। जैसे ही इसमें जिस मोमेंट पे आपने इस स्विच को ऑन किया बेटा, जिस मोमेंट पे इस स्विच को ऑन किया तो सडनली क्या होगा, current will pass through this ना, तो it behaves like as electromagnet. और यदि इलेक्ट्रोमैग्नेट अब इसके पास मैग्नेटिक कैरेक्टर आ गया है तो क्या होगा बेटा, ये जो हैमर आयरन रॉड से कनेक्टेड था इसका शेप क्या होगा, ये क्या होगा, इसके तरफ अट्रैक्ट हो जाएगा बेटा, तो ये कुछ इस तरह से यहाँ पर आ जाएगा, ये इसकी पोजीशन लाइक, लाइक this, इसकी पोजीशन बेटा जैसे ही ऐसे आएगा तो हैमर क्या होगा, यहाँ से, यहाँ से आकर के इसको यहाँ पर कोलाइड कर जाएगा, जो कि आपको रिंग की आवाज आती है ना एक, ठीक है। तो जैसे ही इसको होगा तो जैसे बेटा इसमें जाता है तो ये क्या होगा, जैसे ही यहाँ पर आया you can see over here कि ये जो स्प्रिंग था ना बेटा इससे कनेक्ट था ना, ये, ये पार्ट कनेक्ट था, तो जैसे ये तो फिक्स्ड है, तो जैसे ये स्प्रिंग इधर की तरफ दबा तो इसका ये क्या होगा, ये कॉन्टैक्ट क्या हो गया बेटा, डिस्कनेक्ट हो गया। जैसे ही डिस्कनेक्ट हुआ तो सर्किट इनकम्प्लीट हो गया ना, सर्किट इनकम्प्लीट हो गया that means कि करंट पास नहीं कर रहा है। तो at that moment few second के लिए करंट आया, करंट आया तो ये कॉन्टैक्ट इसके तरफ आया तो हैमर यहाँ पर कोलाइड किया, आपको एक रिंग की आवाज सुनाई पड़ती है, आप अभी भी प्रेस किए हो तो क्या होगा, जैसे ये इस पोजीशन पर आया तो यहाँ से कॉन्टैक्ट क्या होगा, डिस्कनेक्ट हो जाएगा, तो again current will become zero, current will become zero, तो ड्यू टू this spring क्या होगा बेटा, ये फिर से कम बैक हो जाएगा और ये अपने ओरिजिनल पोजीशंस पे आ जाएगा, फिर से कॉन्टैक्ट बन जाएगा, फिर से कॉन्टैक्ट बनेगा, फिर से करंट कंप्लीट मतलब सर्किट पाथ मिल जाएगा, तो फिर से करंट पास करना स्टार्ट कर देगा, तो फिर से क्या हो जाएगा, इसमें एक मैग्नेटिक नेचर डेवलप होगा, फिर से अट्रैक्ट होगा। तो जब तक आप स्विच दबाए हुए हैं, मतलब आप तो अपनी ओर से सर्किट चाहते हैं कंप्लीट होते हुए, लेकिन एक इंटरनल स्ट्रक्चर जो यहाँ पे है बेटा, फ्यू सेकंड के लिए क्या हो रहा है कि कॉन्टैक्ट बन रहा है, कॉन्टैक्ट बिगड़ रहा है, राइट। तो क्या हो रहा है, करंट आ रही है, करंट नहीं आ रही है, तो इससे क्या हो जाता है कि एक मैग्नेटिक बिहेवियर बार-बार डेवलप होता है और बार-बार इसको क्या करता है, हैमर को अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेता है due to the magnetic nature, और ये क्या करता है, ये जो गोंग है बेटा इससे ये कोलाइड करता है और आपको रिंग की एक आवाज सुनाई पड़ती है। That is the हाँ, कंस्ट्रक्शन ऑफ इलेक्ट्रिक बेल, कैसे इलेक्ट्रिक बेल की कंस्ट्रक्शन होता है, क्लियर हो गया। सो देख लिया कि इसमें कंप्लीटली जो वर्किंग प्रिंसिपल है बेटा वो किसका है, किसका है, वह इलेक्ट्रोमैग्नेट का वर्किंग प्रिंसिपल है। क्लियर है। सो आपको ये कंस्ट्रक्शन भी दिख गया। So there is an small iron bar called armature which is in front of the poles of the electromagnet. You can see over here कि this is the बेटा आर्मेचर, सॉफ्ट आयरन आर्मेचर। इसका क्या वर्किंग, इसके क्या वर्किंग है हमने एक्सप्लेन किया आपसे कि ये क्या होता है। जैसे ही कांटेक्ट हुआ बेटा मैग्नेटिक बिहेवियर इसमें डेवलप हुआ तो ये इधर की तरफ शिफ्ट होता है, तो इससे क्या हो जाता है, इसके एंड में क्या है एक हैमर कनेक्ट है, तो वो क्या होता है गोंग से कोलाइड कर जाता है, तो एक रिंग की आवाज आती है। क्लियर है। So the lower end of the iron bar is, uh, क्या होता है, attach to a flat spring and the flat spring is itself fixed बेटा to a metal, uh, bracket. So you can see over here the upper end of the iron bar has a clapper attached to it. You can see over here ना, यहाँ पर जो अपर एंड में है ये क्लैपर है, इसके साथ ये इससे अटैच है। तो जैसे ही क्या होता है, इसको इसलिए ऐसे किया है ताकि ये सर्किट कंप्लीट करने में ये इसका हेल्प रहे। तो क्या होगा, करंट इससे पास करेगा। जैसे इस स्विच को ऑफ कर दोगे तो क्या होगा, अब यह क्या होगा, करंट ही पास नहीं करेगा। Now a metal gong is fixed near to the clapper, you can see over here. यहां पर जो ये हैमर है ये इसके पास एक क्या होता है, एक मेटल का गोंग इसको कहते हैं, वो फिक्स्ड रहता है, right. So working of electric bell हम तो आपको डिस्कस कर लिए कि किस तरह से करंट पास करता है, करंट होता है तो कब वो पोजीशन पे क्या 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 होता है। तो हमने construction as well as working तो दोनों देख लिए थे। When we press the switch what will happen बेटा, then the electric circuit क्या होगा, वह bell is completed and the current pass through the coil of the electromagnet and get magnetized. जैसे ही आपने स्विच ऑन किए तो क्या हो गया, सर्किट कंप्लीट हुआ। सर्किट कंप्लीट हुआ तो बेटा कॉइल क्या होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर को शो करना स्टार्ट करेगा। That means north pole south pole आएगा उसमें, वो क्या करेगा, हैमर जो है उसमें वो जो कनेक्ट रहता है एक आयरन सॉफ्ट आर्मेचर होता है उसको अपनी ओर अट्रैक्ट कर लेगा। So basically this is the working principle of क्या, मैग्नेट बेटा। So you can see over here, यही तो इसकी पूरी है ना, you can see over here, clear है। वर्किंग प्रिंसिपल क्या होता है, जैसे ही इसको क्या होता है, एक स्विच से कनेक्टेड है, इस स्विच को यहां से करंट जाता है, करंट आने से क्या होता है, इसमें एक, आ, करंट आने से एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर डेवलप्ड हो जाता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर जैसे ही डेवलप्ड होगा, जो लास्ट एंड में बेटा ये हैमर कनेक्ट है, देख रहे हो, ये हैमर जैसे ही बेटा ये गोंग की तरफ अट्रैक्ट होता है तो you can see over here यहां पर कॉन्टैक्ट जो है डिस्कनेक्ट हो रहा है। जैसे ही कॉन्टैक्ट डिस्कनेक्ट होता है बेटा तो क्या हो गया, सर्किट इनकम्प्लीट हो गया ना। जैसे ही सर्किट इनकम्प्लीट हुआ तो करंट ही पास नहीं करेगा। फिर क्या होता है, फिर जैसे ही ये बैक अपने पोजीशन पे आता है, फिर से कॉन्टैक्ट बन जाता है, फिर से कॉन्टैक्ट बनता है, फिर से करंट जाता है, फिर से यहाँ पर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर आता है, जो यहाँ पर दिख रहे हो इलेक्ट्रो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नेचर, ये इसको अट्रैक्ट कर लेता है। So basically this is the working principle of electric bell. और इलेक्ट्रिक बेल में जो बेटा मेनली योगदान होता है वर्किंग प्रिंसिपल में, वो किसका होता है, इलेक्ट्रोमैग्नेट का होता है। क्लियर है? So this is the all about the electromagnet and all about the what बेटा, इलेक्ट्रिक बेल। क्लियर है? Hope it is clear to everyone. Thank you everyone.